नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज तीन फरवरी 2024 है और आज दोस्तों GHCL लिमिटेड ने अपने Q3 के रिजल्ट्स घोषित कर दिए और दोस्तों ये रिजल्ट्स उतने अच्छे नहीं कहे जा रहे जितने की उम्मीद थी। दोस्तों, नेट revenue में इस समय 27 परसेंट की गिरावट दर्ज हो रही है और ये 813 करोड़ तक पहुँच गया है, जबकि इससे पिछले साल 1107 करोड़ था। तो इस तरह से नेट revenue में गिरावट का माहौल बना हुआ है और इसी तरह से GHCL ने अभी Q3 फाइनेंशियल ईयर चौबीस में जो E B I T D A घोषित किया, उसमें भी डिक्लाइन का माहौल बना हुआ है छप्पन परसेंट पर और वो एक सौ पैंसठ करोड़ रह गया है, जबकि इसके पिछले साल तीन सौ बहत्तर करोड़ था। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात की नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो इसमें ज़बरदस्त गिरावट है और ये इकसठ परसेंट की गिरावट दर्ज हो रही है और ये मात्र सौ करोड़ पर नेट प्रॉफिट आ चुका है, जबकि पिछले साल दो सौ चौवन करोड़ का प्रॉफिट था। तो इस तरह से नेट प्रॉफिट में ज़बरदस्त गिरावट और दोस्तों, कंपनी ने ये कहा है कि ये सारी गिरावट डिमांड में कमी की वजह से प्रदर्शित हो रहा है और अब जब तक इसमें अभी और आगे चल कर के इसकी डिमांड में बढ़ोतरी नहीं आती प्रोडक्ट्स में, तब तक इससे दूरी बना करके रखें। जैसा कि ये सोडा ऐश बनाने में बहुत ही मशहूर कंपनी है, इनका कई देशों में एक्सपोर्ट भी होता है, इसलिए अभी थोड़ा इसके शेयर से दूरी बना करके रखनी पड़ेगी, क्योंकि इसका यदि आप शेयर का रेट जानेंगे तो बीएसई पर पाँच सौ उन्यासी रुपये पचास पैसे पर दो फरवरी 2024 को क्लोजिंग बनी है और इसका 52 वीक्स हाई जानेंगे तो छः सौ उनसठ रुपये था अट्ठारह सितंबर 2023 को और 52 वीक्स लो अट्ठारह अप्रैल 2023 को चार सौ सत्तर रुपये पर। तो इस तरह से इसकी ट्रेडिंग वैसे भी पूरे साल बहुत ही रेंज बाउंड ट्रेडिंग में नज़र आ रही। मात्र आप समझ सकते हैं कि दो सौ रुपये की रेंज में ऊपर नीचे ऊपर नीचे ट्रेडिंग हो रही है। तो ये पहले से ही लग रहा था कि कोई अच्छा रिजल्ट नहीं आने वाला, वरना पहले से ही शेयर्स में तेज़ी बन जाती है। तो दोस्तों, फ़िलहाल अभी GHCL के जो नेगेटिव रिजल्ट्स इस समय प्रस्तुत हो रहे हैं, उन सबको देखते हुए इसके शेयर से भी दूरी बना करके रखें और एक दो क्वार्टर्स अभी और वेट करें, तभी इसमें नए निवेशक हाथ डालें और जिनके पास शेयर्स पड़े हैं वो hold कर ज़रूर कर सकते हैं। ज़्यादा अभी जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है बेचने की, लेकिन नए निवेशक ज़रूर थोड़ा गिरावट का अभी रुख भांपें और एक दो क्वार्टर्स मेरे हिसाब से अभी और वेट करना चाहिए, तभी नया निवेश ज़्यादा फ़ायदेमंद हो। तो दोस्तों, मेरी तरफ से GHCL के जो भी नए निवेशक हों वो और जो इस समय प्रेजेंट में शेयर होल्डिंग रखते हैं, सभी लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म में अधिक से अधिक प्रॉफिट कमाएं। साथ ही जो आपके वैल्यू, आपके जो धन GHCL के शेयर्स में लगा है वो कई गुना आगे बढ़े, इसके लिए मेरी हार्दिक शुभकामनाएं रहेंगी। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें, शेयर भी कर दें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।